एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। दरअसल बेंगलोर में एक कपल को गमलों में गांजा उगाने और उसके बारे में फेसबुक पर पोस्ट करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। सदाशिव नगर पुलिस ने सैंतीस साल के सागर गुरंग और उसकी पत्नी उर्मिला कुमारी को गिरफ्तार किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सिक्किम का ये कपल एम एस आर नगर में रहता है और एक फास्ट फूड जॉइंट चलाता है। उर्मिला कुमारी सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती हैं और अक्सर अपने घर के गमलों में लगे पौधों की तस्वीरें और वीडियो फेसबुक पेज पर शेयर करती हैं। हाल ही में उन्होंने एक वीडियो और कुछ तस्वीरें पोस्ट की हैं। इनमें उनके घर की बालकनी में रखे गमलों में कई तरह के पौधे दिखाई दे रहे थे। इन सत्रह गमलों में से दो गमलों में गांजा के पौधे लगे हुए थे। आपको बता दें कि हैरानी की बात यह है कि उर्मिला ने अपनी पोस्ट में खुद खुलासा किया है कि वो गांजा उगा रही हैं। उनकी इस हरकत की जानकारी उनके सोशल मीडिया फॉलोअर्स ने पुलिस को दे दी। इसके बाद पुलिस ने कार्रवाई की। पूछताछ के दौरान कपल ने कबूल किया कि वो जल्दी पैसे कमाने के लिए गांजा उगा रहे थे। पुलिस ने बताया कि कपल पहली मंजिल पर रहता था और उनका फास्ट फूड जॉइंट नीचे ग्राउंड फ्लोर पर था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पुलिस ने उनके घर से करीब चौवन ग्राम वजनी गांजा के पौधे बरामद किए हैं। पुलिस ने बताया कि जब वो कपल के घर छापा मारने पहुंचे तो वहां मौजूद उनके एक रिश्तेदार ने उर्मिला को सतर्क कर दिया था। इससे पहले कि पुलिस उनके घर में दाखिल होती, उर्मिला ने गांजे के पौधे तोड़कर कूड़ेदान में फेंक दिए थे। हालांकि गमले में अब तक भी पत्ते बचे हुए थे। आपको बता दें कि शुरुआत में उर्मिला कुमारी ने ऐसे किसी भी वीडियो या तस्वीर को पोस्ट करने से इनकार किया, लेकिन जब उनके फ़ोन की जांच की गई तो ये पुष्टि हो गई थी कि उन्होंने अठारह अक्टूबर को वीडियो और तस्वीरें पोस्ट की थी। पुलिस अधिकारी ने बताया कि हम अब तक जांच कर रहे हैं कि क्या वो सक्रिय रूप से गांजे की तस्करी कर रहे थे। कपल के मोबाइल फ़ोन जब्त कर लिए गए हैं और उनका विश्लेषण किया जा रहा है ताकि अधिक जानकारी मिल सके। आपको बता दें कि फिलहाल पुलिस ने कपल के खिलाफ N D P S act के तहत मामला दर्ज कर उन्हें स्टेशन बेल पर रिहा कर दिया है। ये मामला इस बात का उदाहरण है कि कैसे सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल मुसीबत का सबब बन सकता है। बहरहाल देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Punjab Kesari dot com. साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें।